किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम MACS 1407 soybean variety के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, सोयाबीन की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा प्राप्त करने के लिए हमें एक अधिक उपज देने वाली और कीट प्रतिरोधी वैरायटी की बुआई करना चाहिए। तो इसके लिए भारतीय वैज्ञानिकों ने MACS 1407 वेराइटी को विकसित किया है। ये वैरायटी अधिक उपज देने वाली वैरायटी और कीट प्रतिरोधी वैरायटी है। इस वैरायटी का उत्पादन आठ क्विंटल प्रति बीघा तक हो जाता है। तो इस वीडियो में हम आगे विस्तार से बात करेंगे कि MACS 1407 सोयाबीन की क्या क्या विशेषताएं हैं, भारत के किन किन राज्यों में इसकी खेती की जा सकती है और इसका बीज कहां से मिलेगा, कितने दिनों में ये वैरायटी पककर तैयार हो जाएगी। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आया है उसे भी जरूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नए वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, भारतीय वैज्ञानिकों ने पारंपरिक क्रॉस ब्रीडिंग तकनीक का उपयोग करके MACS 1407 वेराइटी को विकसित किया है, जो कि प्रति हेक्टेयर उनचालीस क्विंटल तक पैदावार दे सकती है। अब अगर इस वैरायटी की विशेषताओं के बारे में बात करें तो ये variety girdle beetle, leaf miner, leaf roller, stem fly, aphids, white fly और डिफोलिएटर जैसे प्रमुख कीट पतंगों का प्रतिरोधी है। मतलब कि इस वैरायटी में इन कीड़ों का अटैक नहीं होता है। इस वैरायटी का तना मोटा होता है और इस वैरायटी में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और इस वैरायटी के बीज पीले रंग के होते हैं और बीजों में जो नाभि होती है वह काले रंग की होती है। इस वैरायटी के बीजों में उन्नीस पॉइंट इक्यासी प्रतिशत तेल की मात्रा और इकतालीस प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा होती है। इस वैरायटी की जर्मिनेशन परसेंटेज भी काफ़ी हाई है, मतलब कि इस वैरायटी की अंकुरण क्षमता ज़्यादा है। इस वैरायटी में तिरालीस दिनों के बाद लगभग 50 प्रतिशत फूल आ जाते हैं और बुआई से लगभग 104 दिनों के बाद ये वैरायटी पूर्ण रूप से पककर तैयार हो जाती है और इस वैरायटी में पकने के बाद फलियां चटकने की समस्या नहीं आती है। किसान भाइयों, अगर आपने कभी पिचानवे साठ वैरायटी की बुआई की होगी तो उस वैरायटी में फलियां चटकने की समस्या आती है, लेकिन इस वैरायटी में फलियां चटकने की समस्या बिल्कुल भी नहीं आती है। तो आप इसकी कटाई हार्वेस्टर से भी कर सकते हो। अगर इस वैरायटी की बुआई के लिए अनुकूल समय के बारे में बात करें तो कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार 20 जून से लेकर 5 जुलाई के बीच में इस वैरायटी की बुआई कर देना चाहिए। और ये वैरायटी अन्य किस्मों की तुलना में मानसून की अनिश्चितताओं का अतिरिक्त प्रतिरोधी है, मतलब कि अगर ज़्यादा बारिश हो जाती है या फिर सूखे जैसी हालात हो जाती हैं, बहुत दिनों तक बारिश नहीं होती है, फिर भी इस वैरायटी में ज़्यादा सहनशीलता है। इस वैरायटी में कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। अब अगर बात करें कि इस वैरायटी की खेती भारत के कौन कौन से राज्यों में की जा सकती है तो मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार इस वैरायटी की खेती असम, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और पूर्वोत्तर राज्यों में की जा सकती है। अब अगर इस वैरायटी के उत्पादन के बारे में बात करें तो वैज्ञानिकों के अनुसार इस वैरायटी का उत्पादन उनचालीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक निकल जाता है, मतलब कि एक एकड़ में सोलह क्विंटल के आसपास और एक बीघा में आठ क्विंटल के आसपास। अब अगर बात करें कि इस वैरायटी का बीज कहाँ से मिलेगा तो किसान भाइयों, पिछले साल ट्रायल के तौर पर कुछ जगहों पर ही ये वैरायटी लगाई गई थी और जिसमें काफ़ी ज़्यादा सफलता मिली थी, लेकिन इस साल सिर्फ कृषि अनुसंधान केंद्रों पर ही यह वैरायटी मिलेगी, क्योंकि इस वैरायटी का बीज अभी तक इतना ज़्यादा नहीं बना है कि सभी किसानों को मिल पाए। इसलिए आप इस वैरायटी का बीज पाने के लिए अपने नज़दीकी कृषि अनुसंधान केंद्र पर संपर्क करें। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने MACS 1407 सोयाबीन के बारे में बात की है। आपको ये वैरायटी कैसी लगी, आप अपने क्षेत्र में कौन-कौन सी वैरायटियों की खेती करते हो, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।